हेलो एवरीवन, मैं हूं Swadhin and welcome to our channel. So दोस्तों, इस डिस्क्लेमर देख लीजिए। दोस्तों, आज के जो टॉपिक पे हम बात करेंगे ये है एक्चुअली algae और blue green algae, और उसको cyanobacteria भी बोल सकते हो, ठीक है। cyanobacteria का जो इंफॉर्मेशन है वो हम डिटेल्स में कवर करेंगे। cyanobacteria क्या है, उसका पॉजिटिव या नेगेटिव इम्पैक्ट क्या है, ओके, और उसको हम कैसे कंट्रोल करें, और लास्ट में हम डिस्कस करेंगे। अभी थोड़ा हम algae के बारे में जान लेते हैं, algae एक्चुअली क्या होता है, स्पेशली aquaculture और मछली पालन से रिलेटेड, ठीक है। अब जब भी आप पानी में से ग्रीन कलर का एक चद्दर जैसा आप देखोगे जो पूरे तालाब को छा चुका है, या बहुत डेंस है या बहुत लाइट है, तो जनरली वो algae होता है या blue green algae होता है, ठीक है। ये एक्चुअली photosynthesis करता है। इस टाइप के जो ऑर्गेनिज्म होता है ग्रीन कलर, एक्चुअली दिन में क्या करता है, ये ऑक्सीजन प्रोड्यूस करता है पानी में, और रात को क्या करता है, पानी से ऑक्सीजन खींच लेता है। इसलिए दिन में ऑक्सीजन बहुत बढ़ जाता है और रात में ऑक्सीजन बहुत कम हो जाता है। या ये सिंगल सेलुलर भी हो सकता है, मतलब सिंगल कोश, एक कोश का होता है, हो सकता है, या मल्टी सेलुलर, या बहुत सारे सेल और बहुत सारे कोश एक साथ मिलके बन सकता है, ठीक है दोस्तों। बहुत सारे डिफरेंट टाइप ऑफ algae, हम मेजर 9 टाइप के algae पे हम बात करेंगे। एक होता है अपना ग्रीन algae, ठीक है, इसके क्लोरोफाइटा भी बोलते हैं। ये एक्चुअली अगर आप देखोगे आपके तालाब में, ये थोड़ा कुशनिंग जैसा, स्पॉन्ज जैसा आपके तालाब में थोड़ा ऊपर से दिखेगा, चद्दर जैसा, ठीक है। ये आपके फ्रेश वाटर में भी दिखता है और समुद्र के पानी में भी दिखता है, ठीक है दोस्तों। ये दूसरे टाइप का जो algae होता है, ठीक है, इसको ब्राउन algae बोलते हैं, ठीक है। ये जनरली समुद्र में दिखता है। ये सब हम जस्ट फॉर आपके एजुकेशन पर्पस के लिए हम थोड़ा ऊपर ऊपर से हम डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। रेड algae जो है इसको रोडोफाइटा बोलते हैं, ये जनरली समुद्र में मिलता है, ठीक है, और ये फूड इंडस्ट्री या फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में जनरली ये यूज़ होता है। चौथा है डायटोम्स, ये अगर देख सकते हो ये हेयरी हेयरी स्ट्रक्चर, ये आपको जनरली देखने को मिलता है फ्रेश वाटर में, ठीक है। पांचवा जो है ये इसको बोलते हैं डिनोफ्लैजेलेट्स, ठीक है। ये छोटे छोटे राउंड राउंड रहता है और इसमें एक ऐसे लेज जैसा रहता है, ठीक है, और एक साथ गुच्छा बन के रहता है, ठीक है। और ये यूनिसेलुलर, एक ही सेल होता है, ये बहुत सारे एक एक सेल गुच्छा करके ऐसा रहता है, ठीक है। ये बहुत डेंजरस होता है aquaculture के लिए भी। ये भी गोल्डन algae, ये भी बहुत डेंजरस होता है, ठीक है। ये आपके फ्रेश वाटर में मेनली रहता है और समुद्र के पानी में भी रहता है। ये यूग्लेनोफाइट्स, आपको यूग्लेना अगर आपने पढ़ा हो गया तो इस टाइप के शेप में रहता है, इसका छोटा सा ऐसे एक फ्लैजेला टाइप का रहता है ये चलने के लिए, ठीक है। ये मेनली यूनिसेलुलर सेलुलर होता है, ये आपके फ्रेश वाटर एनवायरनमेंट में बहुत दिखता है। ये चैरोफाइट्स, ठीक है। ये जो होता है ना, ये एक जंगल जैसा रहता है, आपको प्लांट जैसा देखने को लगेगा एक्चुअली पानी में, बट ये एक्चुअली algae ही होता है, ठीक है। और जो लास्ट और फाइनल वाला है blue green algae, इसको cyanobacteria बोलते हैं हम लोग। इसके बारे में ही हम डिस्कस करेंगे एक्चुअली। ये जो blue green algae होता है ना, ये एक्चुअली फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया होता है, ठीक है। इसके जो कुछ फीचर्स होता है ये बैक्टीरिया के साथ मैच होता है, कुछ फीचर्स है algae के साथ मैच होता है, इसलिए इसको blue green algae होता है इसको। और ये एक्चुअली क्या करता है, दिन के टाइम में ना ये photosynthesis करता है। photosynthesis मतलब ये पानी में oxygen ऐड करता है, उसका एक मैकेनिज्म होता है, ठीक है, उस पर हम डिटेल पे नहीं जाएंगे, ठीक है। और इसका जो ग्रीन पिगमेंटेशन होता है ना, ठीक है, इसको phycobiliproteins बोल के एक पिगमेंट है, इसके लिए ये ग्रीन दिखता है, ठीक है। तो क्लोरोफिल भी रहता है, इसमें एक पिगमेंट होता है जिसके लिए photosynthesis होता है, और phycobiliproteins और ग्रीन पिगमेंट होता है, ये दोनों एक दूसरे के साथ काम करते हैं, बट ये दोनों सेम पिगमेंट नहीं होता है, ठीक है। phycobiliproteins के लिए ये आपका ग्रीन दिखता है और क्लोरोफिल के लिए ये photosynthesis क्रिएट करता है, जो पानी में oxygen ऐड करता है। दोस्तों अभी cyanobacteria इसका पॉजिटिव एंड नेगेटिव इम्पैक्ट हम दोनों डिस्कस करेंगे। पॉजिटिव इम्पैक्ट जो मेनली है cyanobacteria क्या है, जैसे मैंने बोला है photosynthesis क्रिएट करता है। इसके लिए क्या होता है, दिन में क्या होता है कि वो जो आपके तालाब होता है या आपके ओपन एरिया में जो बायोफ्लॉक टैंक होता है उसमें बहुत सारे ज़्यादा oxygen ऐड हो जाता है, ठीक है। इसलिए वाटर क्वालिटी बहुत अच्छा होता है और वाटर का जो क्वालिटी होता है वो बहुत इंप्रूव हो जाता है। सेकंड क्या करता है, ये न्यूट्रिएंट साइकिल प्रमोट करता है। मतलब क्या होता है, अगर जो तालाब है उसमें ये जो cyanobacteria होता है blue green algae की, क्या करता है, एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन को खींच लेता है पानी में। पानी में नाइट्रोजन खींच लेने के लिए क्या होता है, पानी में नाइट्रोजन बढ़ जाता है और नाइट्रोजन के चक्कर में क्या होता है, पानी में जितने सारे ग्रीन पार्टिकल्स होते हैं, जितने सारे algae होता है, उसको न्यूट्रिशन मिलता है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ता है, ठीक है, क्योंकि वो फर्टिलाइजर के जैसा काम करता है, ठीक है। और तीसरा है फीड सोर्स, इसलिए कि ये जब फर्टिलाइजर के हिसाब से काम करते हैं बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो मछली कुछ कुछ मछली होता है कि मछली के खाना जैसा वो काम करता है, ठीक है। बहुत सारे बॉटम फीडर होता है, बहुत सारे कार्प टाइप का मछली होता है, ये blue green algae को खा लेता है, ठीक है। उस पे चक्कर में क्या होता है कि फीड कॉस्ट थोड़ा कम हो जाता है और मछली का वो एक नेचुरल फीड जैसा वो एनवायरनमेंट क्रिएट करता है। और कभी कभी क्या होता है कि पॉजिटिव क्या है कि ये टेम्परेचर कंट्रोल करता है, स्पेशली गर्मी के टाइम पे, समर के टाइम पे अगर आपके तालाब बहुत शैलो है और बहुत धूप आ रहा है तो उसके चक्कर में क्या होता है, नीचे के लेयर में वो पानी थोड़ा ठंडा रहता है, क्योंकि पानी एकदम नीच तक जो सनलाइट जो होता है एकदम नीच तक नहीं आ पाता, इसलिए थोड़ा वो क्लाइमेट I mean temperature थोड़ा कंट्रोल होता है। ये इसका है पॉजिटिव साइड, 3-4 मेन पॉजिटिव साइड्स है, ठीक है। इसका अगर आप नेगेटिव इम्पैक्ट देखते हो blue green algae का, क्या करता है, जब भी ये थोड़ा बढ़ जाता है ना एक पर्टिकुलर टाइम में, क्या होता है उसके बाद एक टॉक्सिन रिलीज करता है पूरे जो blue green algae होता है, इसको microcystin बोलते हैं। ये जो टॉक्सिन होता है ये बहुत हार्मफुल होता है मछली के लिए, और क्या होता है कि अगर वो टॉक्सिन वाला पानी अगर इंसान का भी कंज्यूम करता है तो उसको भी बहुत प्रॉब्लम होता है, ठीक है। और दूसरा क्या होता है कि वाटर क्वालिटी रात में थोड़ा ख़राब हो जाता है, क्योंकि जैसा मैंने बोला दिन में ऑक्सीजन क्रिएट करता है पानी में, रात को क्या करता है वही ऑक्सीजन खींच लेता है, उसको रेस्पिरेशन बोलते हैं, ठीक है। और कार्बन डाइऑक्साइड वो पानी में ऐड करता है। उसके चक्कर में क्या होता है, पीएच का लेवल नीचे नीचे आना रहता है। एग्जाम्पल अगर वो 5 पीएच है तो वो 4 हो जाता है, 3 होता है, धीरे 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 घटते रहता है। इसलिए मछली को बहुत प्रॉब्लम होता है और कभी कभी मछली को डेथ भी हो जाता है क्योंकि लो ऑक्सीजन के लिए, ठीक है। पहले तो आपका ऑक्सीजन कम हो जाता है, उसके ऊपर आपको आपके पानी में क्या होता है, टॉक्सिन हो जाता है क्योंकि वो microcystin रिलीज करता है, ठीक है। उसके लिए और पीएच भी कम हो जाता है। तो दोनों मिला के क्या होता है कि आप सुबह आप जब देखोगे मछली देखना है, मछली एक साथ बहुत सारे मछली तालाब में मर जाता है या मरने के ऑलमोस्ट कागार में रहता है कि ये थोड़ा थोड़ा बहुत लेजी मूवमेंट करता है, धीरे धीरे मूवमेंट करता है। ऐसे होता है कि आप मछली को पकड़ पाओगे, ठीक है, तब भी आपको लगेगा कि भाई आपके तालाब में microcystins बहुत ज़्यादा है, जो टॉक्सिन्स होता है, और ऑक्सीजन का लेवल भी कम है, ठीक है। तीसरा चीज़ क्या होता है कि कॉम्पिटिशन्स एंड एल्गल ब्लूम। इसका मतलब क्या होता है कि ये जो blue green algae होता है ना, ये तालाब में बहुत जल्दी फैलता है। जितने भी तालाब में न्यूट्रिशन होता है, ऑर्गेनिक मैटर होता है, सबको खा जाता है, खींच लेता है और बहुत जल्दी बढ़ता है। तो सारे ग्रीन ऑर्गेनिज्म को ये क्या करता है, एम्पावर कर देता है। तो मतलब सिर्फ आपको blue green algae ही दिखेगा, सब कुछ खत्म हो जाएगा उस तालाब से, मतलब तालाब का इकोसिस्टम पूरा चौपट हो जाएगा। तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको मॉनिटर करना पड़ेगा कि भाई आपके तालाब में कितना ग्रीन पानी रहना चाहिए। उससे ज़्यादा ग्रीन पानी अगर होता है तो आप समझ लो कि आपका मछली में प्रॉब्लम चालू हो जाएगा और मछली को मॉर्टेलिटी बहुत जल्दी हो जाएगा। इसलिए थोड़ा संभाल के, ज़्यादा ग्रीन पानी बनाने के चक्कर में सिर्फ फर्टिलाइज़र मत दो। कोई भी चीज़, कोई भी प्रोडक्ट खरीद लो कि आपका पानी को ग्रीन कर देगा, आपने खरीद लिया, डाल दिया, डाल दिया, तो आपका तालाब चौपट हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ आप बहुत संभाल के करना। और स्पेशली जब भी आपको blue green algae होगा ना, तब बाहर से तो फर्टिलाइज़र देना भी नहीं है जब ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाएगा। और मछली का जो खाना है उसको भी थोड़ा कम कर देना, क्योंकि माने मछली का खाना का जो बच जाता है, जो सड़ जाता है, उसमें भी वो भी ऑर्गेनिक मैटर होता है, उसमें भी आपके जो blue green algae उसको भी खाना मिलता है, वो भी बढ़ने लगता है। तो आपको बाहर से फर्टिलाइज़र नहीं देना है और मछली का खाना का भी क्वांटिटी कम कर देना है साथ में। अब इसको हम कंट्रोल कैसे करेंगे? एक तो है फिजिकल कंट्रोल, तो मतलब क्या है भाई, आपको algae दिख रहा है, चारों तरफ ग्रीन ग्रीन है, आप पतला सा जाली लगाओ, नेट लगाओ, खींचो, निकालो। ये आपको वीकली एक बार तो करना पड़ेगा या मंथली, जो भी जैसे भी आपका डेंसिटी है।
अब अगर आपके पास ऑप्शन है तो आपको वाटर एक्सचेंज करना पड़ेगा, पानी निकालो, पानी नया फ्रेश ऐड करो, ठीक है। और तीसरा है कि जो सनलाइट का जो कांटेक्ट है, डायरेक्ट कांटेक्ट, उसको अवॉइड करो। अगर आपके पास छोटा तालाब है या आपके पास बायोफ्लॉक टैंक है ओपन में, खुला में, तो उसको शेड डालो, तो डायरेक्टली सनलाइट नहीं आएगा तो algae जल्दी से ग्रो नहीं कर पाएगा। चौथा क्या है, जैसे मैंने बोला था कि हम लोग क्या करते हैं, जब भी इसको ग्रो करने के लिए ना नाइट्रोजन और फॉस्फोरस चाहिए होता है, और अगर हम लोग बाहर से अगर जो फर्टिलाइज़र दे रहे हैं वो देना बंद करना पड़ेगा, और मछली का जो फीड है उसको भी कम कर देना है। तो ओवरऑल blue green algae को न्यूट्रिएंट नहीं मिलेगा, तो उसको ग्रोथ स्टॉप हो जाएगा, तो जल्दी से नहीं बढ़ेगा। और उसके ऊपर अगर आप ट्रीटमेंट चालू करोगे तो उसमें इफेक्ट बहुत ज़्यादा करेगा। उसके बाद है क्या है, बायोलॉजिकल कंट्रोल में आप प्रोबायोटिक यूज़ कर सकते हो। ये तीन टाइप का प्रोबायोटिक होता है जनरली, ये ब्लेंड होता है, मिक्सचर होता है। ये बहुत सारे स्टडी में पाया गया, ये जो प्रोबायोटिक है ना cyanobacteria को अटैक करता है, ठीक है। तो आपको cyanobacteria जो blue green algae है ये आपको तालाब से धीरे धीरे कम हो जाता है अगर ये तीन टाइप का अगर प्रोबायोटिक आप जनरली यूज़ करते हो तो, ठीक है दोस्तों। और क्या है अभी साइनोफाज। साइनोफाज ये एक पर्टिकुलरली टारगेटेड वायरस रहता है जो आपका blue green algae को टारगेट करता है और ख़त्म कर देता है। ये मेनली सिंगापुर या बड़े बड़े हाई फाई जो भी ये होता है आपके प्रोजेक्ट होता है उसमें cyanobacteria और साइनोफाज यूज़ करते हैं, ठीक है। और आपके तालाब में क्या कर सकते हो कि आप फ्रेंडली फिश छोड़ सकते हो, कॉमन कार्प है, ग्रास कार्प है, सिल्वर कार्प है, तेलेपिया, ये लोग ये सब क्या करते हैं कि आपके जो blue green algae उसको खा जाता है, ठीक है। तो आपको blue green algae भी कम हो जाता है और आपका फीड कॉस्ट भी थोड़ा कम होता है, ठीक है। केमिकल कंट्रोल पे अगर आप देखोगे बहुत सारे केमिकल आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट स्टेज पे आपका जो एक्वा कंसल्टेंट है उससे बात करो, उसका डोज कितना है, आपका ग्रीन कंडीशन कितना है, कितना ग्रीन कंडीशन रखना है, उसके ऊपर आपका डोज डिसाइड करना पड़ेगा। आप हाइड्रोजन परऑक्साइड आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है, ये बहुत सस्ता होता है और आसपास मिल भी जाता है। कॉपर सल्फेट यूज़ कर सकते हो, कोई कोई कंडीशन में पोटेशियम परमैंगनेट यूज़ कर सकते हो, ठीक है। एलम यूज़ कर सकते हो, फिटकरी बोलते हैं उसको, उसका डस्ट यूज़ कर सकते हो। BKC आप यूज़ कर सकते हो, 50% करो, 80% करो, ठीक है। चूना जो होता है लाइम पाउडर, ये पीरियोडिकली यूज़ करो एक एक हफ्ते में, 12-12 15-15 दिन के बाद। और अगर आपको बाई चांस आपका अगर आप श्रीम वगैरह कोई भी कल्टीवेशन कर रहे हो और आपको सैलिनिटी अगर 15 ppt से ऊपर है तो ऑटोमेटिकली वो नेचुरली वो आपके जो blue green algae है वो कंट्रोल हो जाता है, ठीक है दोस्त। ये सारे चीज़ है, अगर आप ध्यान से करते हो तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा होपफुली। कुछ चीज़ इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको याद रखना है, जब भी blue green algae का प्रॉब्लम होगा पहले तो क्या करना है, फर्टिलाइज़र एकदम भी नहीं देना है। दूसरा चीज़ क्या करना है, ठीक है, जो भी मैंने चीज़ बताया उसका ट्रीटमेंट चालू करना है, और मछली का खाना भी थोड़ा कम कर देना, स्पेशली ऑर्गेनिक मैटर या फर्टिलाइज़र टाइप का चीज़ जो आपका algae को ग्रो करेगा उसको हमको कम कर देना है, और साथ में ट्रीटमेंट कंटिन्यू करना है, ठीक है, जो भी मैंने मेथड बताया, ठीक है। Thank you so much, have a nice day.